सारा प्रणाम, प्राइम नाइन में आपका स्वागत है। मैं हूं भूपेश कोहली। हम अगले आधे घंटे तक देश की बड़ी खबरों की पड़ताल करेंगे। इसके लिए देश भर से सभी रिपोर्टर्स भी हमारे साथ जुड़ेंगे। बात होगी सुप्रीम कोर्ट की। सबरीमाला, रफेल और राहुल गांधी के चौकीदार चोर है पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कह दिया। इसी के साथ महाराष्ट्र की सियासत पर भी चर्चा करेंगे और चर्चा होगी किसानों की। आखिर महाराष्ट्र की सड़कों पर क्यों किसान उतरे और उन्हें कैसे शांत कराया गया, इस पर भी बात होगी। दिल्ली की बात करेंगे। दिल्ली में धुंध है, धुआं है, पॉल्यूशन है कि उतरने का नाम ही नहीं ले रहा। आखिर क्यों दिल्ली में दिन में ही छा रहा है अंधेरा और दिल्ली से प्रदूषण आखिर कब होगा दूर। और भी होंगी बड़ी खबरें जिन पर हम विस्तार से विश्लेषण करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं खबरों की पड़ताल प्राइम नाइन में। खबरों की शुरुआत करेंगे आज के सर्वोच्च न्यायालय के फैसले से। आज उच्चतम न्यायालय ने तीन अहम मामलों पर अपना फैसला सुनाया। सबसे पहले मामला था सबरीमाला अयप्पा मंदिर का, जिस पर फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इसे सात जजों वाली बड़ी पीठ के सामने भेज दिया। साथ ही अदालत ने अपने 28 सितंबर 2018 को सभी उम्र की महिलाओं को मंदिर में प्रवेश के अधिकार देने के फैसले को बरकरार रखा। यानी बड़ी पीठ इस मामले में जब तक सुनवाई करेगी तब तक यथास्थिति बनी रहेगी। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के पुराने फैसले की समीक्षा के लिए 60 याचिकाएं दायर की गई थी। सुप्रीम कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई की अगुवाई वाली पांच जजेस वाली पीठ ने 6 फरवरी 2019 को इन याचिकाओं पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था।
वो I think एक तरफ से अच्छी बात है क्योंकि uh, uh, और भी इन्वेस्टिगेशंस uh, जारी रखेंगे अभी और डाइटी के बारे में और भी स्टडीज़ होंगे और definitely they will come to a very good conclusion. So I think I am very hopeful that you know moving to a bench, seven member bench is good. But we have in Sabarimala, we have the Mandala Kalam which is starting on 16th, just two days, and we don't want any problems like last year. So we, we are requesting that you know to please make the rule like what it was before the verdict last year, and we want uh, you know the the devotees to to pray in peace. That's it.
वहीं chief justice of India Ranjan Gogoi की अगुवाई वाली तीन जजेस की पीठ ने भी रफेल सौदे पर फैसला सुनाया। पीठ ने केंद्र सरकार को राहत देते हुए रफेल सौदे से जुड़ी पुनर्विचार याचिकाओं को भी खारिज कर दिया। पीठ ने कहा कि इस मामले में अलग से जांच की जरूरत नहीं है। रफेल सौदे से जुड़े मामले के साथ ही कांग्रेस नेता राहुल गांधी के खिलाफ भाजपा नेता मीनाक्षी लेखी की ओर से दर्ज कराए गए अवमानना मामले में भी फैसला आ गया। इसमें कोर्ट ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी को बिना शर्त माफी मांगने की अर्जी स्वीकार कर बड़ी राहत दे दी। साथ ही यह भी नसीहत दी कि नेता बयान देते वक्त सावधानी बरतें।
बता दें कि यह मामला रफेल सौदे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ चौकीदार चोर है का नारा देने से जुड़ा था। सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व में इस बयान को गलत ठहराया था। तब राहुल गांधी ने कोर्ट में बिना शर्त माफी मांगने की अर्जी दायर की थी। हालाँकि अब कोर्ट के फैसले के बाद राहुल गांधी के खिलाफ अवमानना प्रक्रिया पर विराम लग गया है। और समय संवाददाता आशुतोष भाटिया हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं तमाम खबरों पर जो आज सुप्रीम कोर्ट ने फैसले सुनाए। आशु, सबरीमाला की बात करें, रफेल की बात करें, केंद्र को भी राहत और कहीं ना कहीं राहुल गांधी को भी राहत। अवमानना के कंटेम्प्ट ऑफ इसमें अवमानना के मामले में वो कहीं ना कहीं फंसते दिखाई दे रहे थे और उन्होंने उसी समय बिना शर्त माफी मांग ली थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इसको मुद्दा बना रही थी।
देखिए, बीजेपी निश्चित रूप से मुद्दा बनाएगी और बल्कि बीजेपी क्यों, कांग्रेस भी इसको मुद्दा बनाने जा रही है। मैं आपको बता दूँ कि 18 तारीख से संसद का जो शीतकालीन सत्र शुरू होने वाला है उसमें कांग्रेस पुरजोर तरीके से इस पूरे मामले की जांच ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी से कराने की मांग करेगी। और इसी आशय का ट्वीट राहुल गांधी ने भी किया और कांग्रेस प्रवक्ताओं के बयानों से भी वो झलका कि कांग्रेस इस मामले में जेपीसी जाँच की मांग कर रही है। इससे स्पष्ट तौर पर जाहिर होता है कि कांग्रेस रफाल के मुद्दे पर कायम है। भले ही से राहुल गांधी ने चौकीदार चोर है कहने पर माफी सुप्रीम कोर्ट में मान ली हो और सुप्रीम कोर्ट ने उसको स्वीकार भी कर लिया हो। मीनाक्षी लेखी का जो डेफेमेशन सूट था वो अब खारिज हो गया है, राहुल गांधी उस मामले में बच गए हैं। लेकिन राहुल गांधी को जिस तरह की बात सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर कही और ये कहा कि नेताओं को अपने बयान संभल कर देने चाहिए, वो कहीं ना कहीं से दर्शाता है कि हमारा जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है खासकर चुनाव के वक्त वो कितना ज़्यादा गंदा हो गया था। लोकसभा चुनाव में भी इसकी एक बानगी पेश आई। कमोवेश हर रैली के अंदर राहुल गांधी ने और कांग्रेस नेताओं ने चौकीदार चोर है का इस्तेमाल किया था और अब सुप्रीम कोर्ट ने उनको सावधानी बरतने की तलाश चेतावनी दी है।
आशु, राफेल के मुद्दे पर केंद्र को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्लीन चिट मिली है, ऐसे में जेपीसी की मांग की जा रही है।
ऐसे में
भारतीय जनता पार्टी का केंद्र सरकार की तरफ से या एनडीए के और घटक दलों की तरफ से कोई रिएक्शन मिल पाया जेपीसी की मांग को लेकर?
देखिए, जेपीसी की मांग पर भारतीय जनता पार्टी ने यही कहा है कि ये मांग बिल्कुल बेजा है, इसका कोई औचित्य नहीं है। खासकर सुप्रीम कोर्ट से इतना बड़ा तमाचा लगने के बाद भी अगर कांग्रेस इसकी मांग कर रही है तो इसका कोई औचित्य नहीं है। लेकिन इतना जरूर तय है कि 18 तारीख से जब संसद का शीतकालीन सत्र शुरू होगा तो कांग्रेस इस मांग को करेगी, सरकार इस मांग को खारिज करेगी और इस पर एक बार फिर से हंगामा होने के आसार बनते हैं।
बहुत शुक्रिया आशुतोष हमसे बातचीत करने के लिए। महाराष्ट्र में शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी के बीच न्यूनतम साझा कार्यक्रम पर सहमति बन गई है। किसान कर्ज माफी, रोजगार, फसल बीमा योजना की समीक्षा जैसे मुद्दों पर तीनों पार्टियों में सहमति बनी है। यह ड्राफ्ट तीनों की पार्टियों के अध्यक्ष को भेजा जाएगा। वहीं बैठक के बाद कांग्रेस नेता विजय वडेट्टीवार ने कहा है कि राज्य में जल्द से जल्द सरकार बनना प्राथमिकता है। साथ ही कहा कि राज्य में किसान काफी दिक्कत में है, ऐसे में जल्द से जल्द सरकार बनेगी तो किसानों को राहत दी जा सकती है। उन्होंने कहा कि न्यूनतम साझा कार्यक्रम को लेकर हमारे वरिष्ठ नेताओं ने यह सहमति बनी है। राज्य के अहम मुद्दों पर चर्चा के इस ड्राफ्ट को अंतिम रूप दिया गया है। हाईकमान के फाइनल करने के बाद इस ड्राफ्ट को अंतिम रूप दिया जाएगा। वहीं शिवसेना ने अपने सभी विधायकों को 18 नवंबर को मुंबई में उपस्थित रहने का आदेश दिया है। 17 नवंबर को बाला साहिब ठाकरे की पुण्यतिथि है और इस दिन सत्ता को लेकर बड़ा ऐलान हो सकता है।
और इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए समय संवाददाता रमेश कुमार सिंह हमारे साथ मौजूद हैं। रमेश, क्या दिख रहा है? सत्रह तारीख को बाला साहिब ठाकरे की पुण्यतिथि और अट्ठारह तारीख को सभी विधायकों को शिवसेना ने व्हीप जारी किया है। ये कहा है कि आप लोग महाराष्ट्र में रहिए, मुंबई में रहिए। कोई बड़ा ऐलान तीनों पार्टियों में सामंजस्य बैठने लगा है?
निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं बड़ा दिन है सत्रह तारीख और उसी के दिन फैसला करने की बात तय की है शिवसेना ने। आप देखें तीनों अलायंस, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो पार्टी हो, चाहे शिवसेना हो, लगातार कोशिश करते रहे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बन जाए। और उसमें उन्होंने कहा है कि हम किसानों की कर्ज माफी करेंगे, रोजगार के लिए काम करेंगे, जो जो भी दिक्कतें हैं कि महाराष्ट्र की जनता को उसके सामना कर रही है, उस चीज़ों को हम खत्म करने की कोशिश करेंगे। इसीलिए लगातार जिस तरह देखें, जिस तरह राष्ट्रपति शासन लगा, कहीं ना कहीं कोई भी पार्टी इस स्थिति में नहीं थी कि वहां सरकार बना सके। अंततः राज्यपाल को लगा कि अब राष्ट्रपति शासन ही अंतिम विकल्प है, उन्होंने लगा दिया। पर इसके साथ ही विकल्प खुले हुए थे। आज तीनों पार्टियों ने एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत बातें तय कर ली हैं और इसके साथ ही साथ 18 तारीख को जो व्हिप जारी किया है शिवसेना ने कि उनके पार्टी के सारे जो विधायक हैं वो मुंबई में उपस्थित रहेंगे, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि 17 तारीख वो दिन होगा जिस दिन महाराष्ट्र की सत्ता को उसका प्रशासक शासक मिल जाएगा। और जिस तरह से ये ऊहापोह की स्थिति चल रही थी कि क्या होगा, तो निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं जो शिवसेना की मांग थी, लगातार वो भाजपा से यही कह रही थी कि हमें मुख्यमंत्री का पद चाहिए ढाई साल के लिए। जिस तरह आप अलग-अलग राज्यों में आप मुफ्ती मोहम्मद सईद के साथ कर लेते हैं, महबूबा मुफ्ती को मुख्यमंत्री बना देते हैं, नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बना देते हैं, तो हम आपके सबसे पुराने अलायंस है, तो हमें भी मुख्यमंत्री का पद ढाई साल के लिए। पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी अपने ने तय नहीं कर पाया, जो उसके कम, आला कमान थे, लगातार बैठ के
रमेश, भारतीय जनता पार्टी से इसी इसी के चलते, इसी एक मुद्दे के चलते अलग हुई थी शिवसेना। और क्या लगता है कि शिवसेना नेता संजय राउत की बात करें, उद्धव ठाकरे की बात करें, उनका ये अभी भी कहना है कि महाराष्ट्र में अगला मुख्यमंत्री शिवसेना का होगा। एनसीपी और कांग्रेस इस बात से इत्तेफाक रखते हैं, वो ये जानते हैं कि शिवसेना की ये बड़ी मांग है और इस पर सहमत होंगे।
बिल्कुल जिस तरह से शिवसेना की मांग थी, कांग्रेस का एकदम क्लियर कट एक साफ एजेंडा है कि वो शिवसेना से उससे कोई लेना देना नहीं है, वो शरद पवार के साथ है, शरद पवार जो तय करेंगे वो कांग्रेस तय करेगी। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस से नहीं, पर ये कहीं ना कहीं जो मुख्यमंत्री का पद है वो शिवसेना के लिए एक साख का विषय है और ये इतना तय है कि शिवसेना उस पर कोई भी समझौता नहीं करेगी। पर इसके साथ साथ उप मुख्यमंत्री का पद निश्चित तौर पर अन्य दलों को मिलेगा। और इसके साथ ही साथ जो महाराष्ट्र की राजनीति में जो उठापटक का दौर काफी लंबे समय से चल रहा है, मुझे लगता है कि 18 तारीख का वो दिन होगा जिस दिन महाराष्ट्र की सत्ता को एक नया प्रशासक मिल जाएगा। बताएं।
रमेश, बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
महाराष्ट्र में एक तरफ सियासी घमासान का दौर जारी है और सभी की नजरें राजनीतिक पार्टियों पर भी टिकी हैं, किसकी सरकार बनेगी, कौन मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेगा। लेकिन इस पूरे घटनाक्रम के बाद सूबे में मौसम की मार झेल चुके किसानों को शायद सभी लगभग भूल चुके थे और इस बीच किसानों ने मुंबई में प्रदर्शन करके अपनी याद ताज़ा कराई। कहीं सूखे तो कहीं बाढ़ के चलते तबाह हुई फसलों के मुआवजे की मांग को लेकर बड़ी तादाद में किसानों ने राजभवन की तरफ कूच किया। इस दौरान राजनीतिक पार्टियों के विरोध में नारेबाजी की गई और इसी बीच आज पूर्व कृषि मंत्री और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार पहुंचे। बता दें कि किसान अपने साथ नष्ट हुई फसलें भी लेकर आए थे। किसान जैसे जैसे राजभवन की तरफ बढ़े तो इनकी तादाद में और इजाफा होता चला गया। इस दौरान मामला बिगड़ता देख पुलिस ने बड़ी तादाद में किसानों को हिरासत में लेना शुरू किया। इसके बाद प्रदर्शन खत्म हो सका। हालांकि इस दौरान किसी भी प्रकार की कोई हिंसा की खबर नहीं आई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं महाराष्ट्र में किसान सड़कों पर उतरे, चाहे फसल से, चाहे बाढ़ से फसल बर्बाद हुई हो, चाहे सूखे से फसल बर्बाद हुई हो या किसी और वजह से बर्बाद हुई हो, अपनी फसलों के नमूने लेकर किसान सड़कों पर उतरे। मुआवजे की मांग, बड़ी तादाद में किसान राजभवन की तरफ जा रहे थे, पुलिस को रोकना पड़ा। बड़ी तादाद में पुलिस बल भी तैनात। मौसम की मार झेल रहे किसानों का आंदोलन, तकरीबन सभी पार्टियों के खिलाफ गुस्सा, सरकार नहीं बन पा रही है, इस वजह से किसानों को राहत नहीं मिल पा रही है और इसी को मुद्दा बनाकर आज महाराष्ट्र में मुंबई में किसान बड़ी तादाद में सड़कों पर उतरे। अलग-अलग जिलों से ये किसान यहाँ पर इकट्ठा हुए थे, राजभवन की तरफ बढ़ते चले गए। पुलिस ने इनको रोकने की कोशिश की, हालांकि किसी तरह की कोई हिंसा नहीं हुई। पुलिस ने शांतिपूर्वक इनको समझाइश की कोशिश की, कुछ किसानों को हिरासत में भी लेना पड़ा। समय संवाददाता हरीश तिवारी हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। हरीश, समझना चाहेंगे किस तरीके की इनकी मांगें थी और क्यों इनकी मांगों का हल नहीं निकल पा रहा है। राष्ट्रपति शासन वहां पर लागू है, ऐसे में सरकार बनाने की जुगत, तमाम पॉलिटिकल पार्टी से गुस्सा किसान।
बिल्कुल भी जो सरकार बनाने की कवायद है वो काफी चल रही है, लेकिन इस बीच जो विदर्भ का किसान है या फिर महाराष्ट्र का जो किसान है वो अभी भी मुआवजे की मांग कर रहा है। यही वजह रही कि आज मुंबई में भी हमने देखा कि जिस तरह से किसान प्रदर्शन कर रहे थे, वहीं दूसरी ओर विदर्भ के नागपुर में आज एनसीपी प्रमुख शरद पवार आए थे। उन्होंने 10 ऐसे ठिकानों पे गए, किसानों खेतों में गए जहां किसानों से बात की। सबसे पहले वो कपास के खेत में गए, फिर उसके बाद सोयाबीन के खेत में गए और संतरे के खेत में भी गए, जो जिसके लिए नागपुर प्रसिद्ध है। लेकिन हर कोई किसानों ने यही कहा कि जिस तरह से बेमौसम बारिश हुई है, अधिक बारिश हुई है, ऐसे में सब किसानों की जो फसल है वो बर्बाद हो गई है, इसलिए जल्द से जल्द मुआवजा दिया जाए। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगा है, किसी की भी सरकार नहीं है, इसलिए किसी के भी वश में ये बात नहीं है। लेकिन एक खास बात इस सब चीजों के बीच दिख रही कि जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं, किसी ने भी किसानों की मांग को लेकर कोई भी अभी तक राज्यपाल से मुलाकात नहीं की है। हर कोई ने अपनी अपनी सरकार बनाने के दावे को लेकर मुलाकात की है, अपना अपना बहुमत साबित करने को लेकर मुलाकात की है, लेकिन जो महाराष्ट्र के मुख्य किसानों की मांग है उसको लेकर कोई भी पार्टी राज्यपाल के पास नहीं गई है, उनकी डिमांड नहीं दी है।
जी
इस वजह से भी किसानों काफी रोष है।
चलिए, किसानों का गुस्सा और आज ये गुस्सा सड़कों पर भी दिखाई दिया।
जी।
नागपुर से समय संवाददाता हरीश, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। राजधानी दिल्ली की बात करेंगे, वायु गुणवत्ता सूचकांक में सुधार होता नहीं दिखाई दे रहा। पिछले सप्ताह कुछ दिन हवा की गति नॉर्मल रहने के चलते दिल्ली एनसीआर के लोगों को प्रदूषण से थोड़ी राहत जरूर मिली थी, लेकिन रविवार के बाद से दिल्ली की आबो हवा लगातार घुटती जा रही है। लोगों को खासी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। राजधानी में लगातार बढ़ रहे प्रदूषण को देखते हुए दिल्ली एनसीआर के सभी स्कूल्स को 14 और 15 नवंबर तक के लिए बंद करने का आदेश जारी कर दिया। दिल्ली के साथ ही उत्तर प्रदेश के सरकार ने भी बागपत जिले के सभी स्कूल्स को दो दिनों के लिए बंद करने का आदेश दिया है। आज सुबह से ही पूरी राजधानी धुंध की चादर में लिपटी हुई नजर आ रही है और वायु गुणवत्ता गंभीर श्रेणी में बनी हुई है। और इसी मुद्दे पर समय संवाददाता अभिषेक सिंह हमारे साथ मौजूद हैं। अभिषेक, लगातार दम घोटू हवाएँ जो हैं वो चल रही हैं। पराली जल रही थी, बारिश हुई थी, तब पराली बुझ गई थी। एक बार फिर से किसानों ने पराली को जलाना शुरू कर दिया और दिल्ली में दम घोटू हवा आ रही है। क्या कहना है दिल्ली वासियों का, और कोर्ट ने भी संज्ञान लिया इस पे।
जी जी देखिए, इस समय जो वायु, जो इस समय प्रदूषण की जो स्थिति है वो बेहद गंभीर स्थिति में पहुँच चुकी है। आपको बता दें कि इस समय जो आपातकाल की स्थिति होती है ये उस लेवल पे पहुँच चुका है। एक नॉर्मल जो स्थिति होती है, जो एयर क्वालिटी जो इंडेक्स होता है, इसमें नॉर्मल जो क्वालिटी होती है वो 200 से जो नीचे की, जो 200 से नीचे की जो श्रेणी होती है वो कही जाती है। मगर इस समय दिल्ली के तमाम जो क्षेत्र हैं उसमें अगर हम मिला के देखें तो 600 से भी ये ऊपर पहुंच चुका है। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी बेहद बेहद गंभीर स्थिति है। और इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी जो राज्य की सरकारें हैं उसको फटकार लगाई थी कि जो पराली का जो धुआं है वो जी।
पराली का जो धुआँ है वो दिल्ली की तरफ एक बार फिर से आने लगा है। अभिषेक, समझना ये चाहेंगे किस तरीके से इसका कोई हल निकलता दिखाई दे रहा है। अगर दिल्ली की सरकार की बात करें तो वो केंद्र सरकार या दूसरे राज्यों की सरकार पर ठीकरा फोड़ रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ पर विपक्ष की बात करें तो सीधे सीधे अरविंद केजरीवाल सरकार पर निशाना साधा जा रहा है कि दिल्ली सरकार ने भी कोई खास कदम नहीं उठाए।
जी जी निशाना साधना लाजमी है, विपक्षी पार्टियाँ हैं, मगर दिल्ली सरकार ने भी कुछ कदम उठाए थे जो ऑड इवन लागू किया था। और इसके बाद एक एक इसका एक प्राकृतिक एक कारण भी है। एक वैज्ञानिकों के अनुसार जो इस समय जो हवा की जो नॉर्मल जो नॉर्मल स्पीड होती है वो ए, आ, मतलब 18 से 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से होती है, पर इस समय जो हवा की जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा कम है और जो मौसम है वो भी इस समय जो तापमान है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट आई है। मतलब आज सुबह की अगर हम बात करें तो 11 डिग्री सेल्सियस आज का जो तापमान था वो दर्ज किया गया।
वैज्ञानिकों के अनुसार आज का जो तापमान था उससे भी वो दो डिग्री सेल्सियस मतलब कम आंका गया। तो इस समय की जो तापमान है वो भी बहुत ज़्यादा कम है। उसके बाद में अगर हवा की स्पीड की हम बात करें, नॉर्मल जो स्पीड होती है उससे भी बहुत ज़्यादा कम है। इस समय आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा की स्पीड है। तो।
चलिए, प्रकृति भी दिल्ली का साथ नहीं दे रही है और पड़ोसी राज्यों ने तो कोई कसर छोड़ी नहीं। अभिषेक, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। दिल्ली के जाने माने गणितज्ञ वशिष्ठ नारायण सिंह का चौहत्तर साल की अवस्था में आज निधन हो गया। नारायण सिंह बिहार के Patna medical and college and hospital में भर्ती थे। राजधानी पटना के कुल्हरिया इलाके में रहने वाले सिंह की आज अचानक तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। पटना में महान गणितज्ञ वशिष्ठ नारायण सिंह के निधन के बाद Patna medical college and hospital प्रशासन की ओर से घोर लापरवाही सामने आई, जहां इस महान गणितज्ञ की विदाई पूरे राजकीय सम्मान के साथ करनी चाहिए थी। वहीं इनका पार्थिव शरीर करीब एक घंटे तक तो एम्बुलेंस के इंतजार में ही अस्पताल के बाहर पड़ा रहा। जब ये मामला तूल पकड़ता दिखाई दिया तब उन्हें एम्बुलेंस मुहैया कराई गई। पटना से समय संवाददाता रंजन कुमार मंगलम हमारे साथ मौजूद हैं। रंजन, क्या रहा पूरा मामला? राजकीय सम्मान देने की बात की जा रही थी, जाने माने मैथमेटिशियंस हैं ये, पूरी दुनिया में इनका नाम है, बावजूद उसके ये दुर्गति।
देखिए, वशिष्ठ नारायण सिंह इधर लगातार बीमार चल रहे थे। ऐसे तो उनकी तबीयत पहले से ही खराब रहती थी, लेकिन हाल के दिन में ठीक हो गए थे और लगभग एक महीना पहले पटना में आकर के इलाज करा रहे थे। लेकिन दुखद बात यह है कि आज जब उनका देहांत हुआ उस वक्त तक कोई सरकारी महकमा वहाँ पर मौजूद नहीं था और हद तो तब हो गई कि उनकी जब मौत हुई उसके बाद उनके डेड बॉडी को घर लाने के लिए एम्बुलेंस के लिए भी इंतजार करना उन, पड़ा उनके परिजनों को। आप समझ सकते हैं कि एक तरह से बिहार के शान थे, बिहार का नाम रोशन किया था, देश विदेश में नाम रोशन किया था और ऐसे महान व्यक्ति के लिए जिस तरीके से सरकारी सिस्टम के लापरवाही सामने आई है वो बड़ा ही दुखद है। जब वो इलाज करा रहे थे तो कोई उनके मदद के लिए या फिर उनका इलाज अच्छे तरीके से हो, कहीं से कोई सरकारी महकमा या फिर ऐसा कोई फरमान जारी नहीं किया गया। आप समझ सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति पार्टी कार्यकर्ता अगर थोड़ा सा घायल हो जाता है धरना प्रदर्शन के दौरान तो नेताओं का तांता लग जाता है अस्पताल में उनको देखने के लिए और मातमपुरुषी के लिए। लेकिन इतने बड़े महान गणितज्ञ की आज इलाज कई दिनों से पटना में चल रहा था, लेकिन किसी व्यक्ति ने, चाहे वो नेता हो या फिर अधिकारी हो या फिर पक्ष हो या विपक्ष हो, किसी ने सूद लेने की नहीं सोची थी। आज जब उनका निधन हुआ, डेड बॉडी लाने के लिए एम्बुलेंस का इंतजार करते रहे उनके परिजन, तो ये मीडिया में जब बातें आई और जब खबर चलने लगी तो आनन फानन में कुछ लोग पहुंचे और उनको एम्बुलेंस घर पे उनके पहुंचाया गया। अब बाद में हालांकि सच है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी गए और उन्होंने कहा कि इनके नाम पर एक इंजीनियरिंग कॉलेज का नाम रखा जाएगा और राजकीय सम्मान के साथ इनके अंत्येष्टि कराने की बात कही, लेकिन जीते जी उनको जो सुविधा मिलनी चाहिए थी वो निश्चित रूप से नहीं मिली है और पूरी तरह से उपेक्षा के शिकार या फिर उपेक्षा का जो एक व्यवस्था या फिर कोई व्यवस्था का आलम है उसका दंश झेलना पड़ा है महान गणितज्ञ वशिष्ठ नारायण सिंह को।
रंजन, बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। और अब बात करेंगे क्रिकेट की। भारत और बांग्लादेश के बीच इंदौर में टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट मैच खेला जा रहा है। पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारतीय टीम ने एक विकेट के नुकसान पर छियासी रन बना लिए और भारतीय टीम अभी बांग्लादेश की टीम से चौंसठ रन पीछे है। मुकाबले में बांग्लादेश ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। मेहमान टीम की शुरुआत बेहद खराब रही और पूरी टीम 150 रन पर ऑल आउट हो गई। बांग्लादेश की ओर से सबसे ज्यादा मुशफिकुर रहीम ने 43 रन बनाए, जबकि भारत की ओर से मोहम्मद शमी ने तीन विकेट चटकाए। वहीं ईशांत, उमेश और अश्विन ने दो दो विकेट झटके। मयंक अग्रवाल सैंतीस और चेतेश्वर पुजारा 43 रन बनाकर खेल रहे हैं। हमारे स्पोर्ट्स संवाददाता सनव्वर सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं। सनव्वर, पहले ही दिन मेहमान टीम को चलता कर दिया, 150 रन का कोई बड़ा टारगेट नहीं है। लगता है कि भारतीय टीम अब जो पहली बारी है उसकी, उसमें एक बड़ा स्कोर खड़ा करके दबाव बना पाएगी पारी का।
देखिए, जिस तरह से आज पहले शुरुआत करी थी बांग्लादेश ने, टॉस जीता था, पहले टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था, लेकिन उसको पूरी तरीके से भुनाने में नाकाम रही, क्योंकि उसकी सीधी सी वजह यह थी जो भारतीय गेंदबाज थे उसके सामने वो बांग्लादेश की टीम जो है पानी भरते नजर आए, क्योंकि उनके जो तमाम बल्लेबाज थे, कोई भी बल्लेबाज भारतीय गेंदबाजों के सामने टिक नहीं पाया और एक लो स्कोर पर उनकी पूरी टीम सिमट गई। उसके बाद में भारतीय बल्लेबाजी जब भारतीय बल्लेबाज जब बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरे तो उन्होंने, हालांकि रोहित शर्मा जरूर सस्ते में चलते बने, लेकिन अभी जो क्रीज पर मौजूद है चेतेश्वर पुजारा अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, तैंतालीस रन बनाकर क्रीज पर मौजूद हैं। इसके अलावा मयंक अग्रवाल की अगर बात करें, मयंक अग्रवाल भी सैंतीस रन बनाकर अभी खेल रहे हैं। लेकिन इसके बाद में बैटिंग लाइन भारतीय टीम का काफ़ी लंबा है, अभी विराट कोहली को आना बाकी है, रिद्धिमान शाह अभी बाकी हैं और अश्विन तक बल्लेबाजी भारतीय टीम की है। तो तमाम इस तरह के बल्लेबाज हैं। अभी अजिंक्य रहाणे हैं जो पिछले दौरे पर काफ़ी मजबूत साबित हुए थे और एक शत के पारी भी उन्होंने खेली थी। इसी तरीके से अभी जो भारतीय टीम का जो मजबूत स्थिति में मानी जा रही है, क्योंकि भारतीय टीम अभी चाहेगी कि कम से कम कम ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर पे बोर्ड स्कोर पर लगाएं, रन स्कोर बोर्ड पर लगाएं, ताकि उसमें जो जल्दी से चेंज न कर पाए और पारी के साथ जीतने की कोशिश भारतीय टीम करेगी। इसमें
कितना टारगेट भारतीय टीम देने में सक्षम इस टीम को, और हमारे कौन से ऐसे की प्लेयर बैट्समैन हो सकते हैं जो स्कोर बोर्ड पर तूफानी टारगेट दे सकते हैं बांग्लादेश को?
देखिए, अगर कम से कम भारतीय टीम चाहिए कि कम से कम 400 से ऊपर बोर्ड को ले, स्कोर बोर्ड को लेकर जाएगा। अगर 400 से ऊपर स्कोर बोर्ड को लेकर जाएगी तो एक सेफ जोन में आ जाएगी, क्योंकि भारत के पास में गेंदबाजों की अगर बात है, गेंदबाज के पास में वो ताकत है कि वो कम स्कोर पर फिर से रोकने में कामयाब हो सकते हैं। मोहम्मद शमी शानदार फॉर्म में है, इसके अलावा उमेश यादव अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, ईशांत शर्मा अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, आर अश्विन इस तरह के हैं जब वो ब्रेक लेते हैं और विकेट लेते हैं तो एक छत्ते में लेते हैं, वो काफ़ी एक साथ काफ़ी सारे विकेट लेते हैं। अगर बल्लेबाजी की अगर हम बात करते हैं, दोनों जो जोड़ी खड़ी हुई है भारतीय टीम की इस टाइम क्रीज पे, यानी नॉट आउट जो खेल रहे हैं वो चेतेश्वर पुजारा और मयंक अग्रवाल दोनों ही मंझे खिलाड़ी हैं। चेतेश्वर पुजारा भारतीय टीम की रीढ़ कहलाई जाती है और इसके अलावा मयंक अग्रवाल ने पिछले दौरा जब पिछले टेस्ट सीरीज थी उसके अंदर दोहरा शतक भी चढ़ा था और एक शतक के पारी भी खेली थी। वहीं कप्तान अभी विराट कोहली आने बाकी हैं जो जिन्होंने अपना कीर्तिमान साबित किया है और अपना आपको साबित किया है हर फॉर्मेट में, तो वो उसके लिए भी काफ़ी जाने जाते हैं। छब्बीस शतक लगा चुके हैं टेस्ट में भी वो। इसके अलावा उप कप्तान अजिंक्य रहाणे हैं, वो भी अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं, यानी कि अभी जो भारतीय टीम का मजबूत पल्ला काफ़ी मजबूत नजर आ रहा है अभी तक जो है मैच हुआ है।
ऐसे में अगर अगर आपने बताया कि एक अच्छा स्कोर जो है वो बोर्ड पर लग जाता है और बांग्लादेश को एक बार फिर से बल्लेबाजी करनी है, ऐसे में अगर गेंदबाजों की बात करें तो कौन से ट्रंप कार्ड हो सकते हैं जो बांग्लादेश को जल्द से जल्द निपटा सकते हैं और पारी की हार क्या संभव है?
देखिए, अब सबसे बड़ी बात में जो मोहम्मद शमी है, शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं, आज भी उन्होंने तीन चट विकेट चटकाए हैं। इसके अलावा ईशांत शर्मा लगातार पिछले तो जो कुछ दौरे उनके देखे हैं तो उसमें लगातार अच्छी गेंदबाजी करते आए हैं कि हर पारी में उन्होंने विकेट चटकाए हैं। उमेश यादव काफ़ी किफ़ायती साबित हो रहे हैं। इसके अलावा आर अश्विन भारतीय टीम के पास में ये वो तुरफ का इक्का है कि अगर वो चल जाएंगे तो वो उनका पता नहीं कि एक ओवर में भी कई विकेट गिरा सकते हैं। इसके अलावा वो ज़्यादातर जत्थे में विकेट, यानी कि जत्थे के साथ पाँच छः विकेट जब लेना शुरू करते हैं विकेट, वो तो विकेटों की लाइन लगा देते हैं, तो वो कहीं ना कहीं उनके लिए सबसे ज़्यादा भारी साबित हो सकते हैं और उसको अश्विन को ही संभल कर खेलना होगा अगर उन्हें अपनी जीत दर्ज करनी है, क्योंकि भारतीय टीम ये टेस्ट चैंपियनशिप खेल रही है यहाँ पर और अभी तक अनबीटेबल रही है चैंपियनशिप में। हालांकि लंबा सफ़र है अभी, और लेकिन उसके बाद में 240 पॉइंट इसके अंदर हो चुके हैं भारतीय टीम के, तो वो लय को ज़रूर भारतीय टीम इस समय आगे बढ़ाना चाहेगी क्योंकि वो अनबीटेबल जाना चाहेगी, क्योंकि बड़ा सफ़र ज़रूर है।
जी
लेकिन भारतीय टीम की अगर गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी वाकई में ये मजबूत आती है, क्योंकि जिस तरह से आज की गेंदबाजी करें काफ़ी किफ़ायती से मोहम्मद शमी काफ़ी बल्लेबाज गेंदबाजी कर रहे थे, दो दशमलव छः के इकोनॉमी से उन्होंने रन दिए और तीन विकेट भी चटकाए। इसके अलावा और अश्विन सबसे अच्छे साबित उन्होंने वन दशमलव छः छः के औसत से रन दिए, इकोनॉमी से रन दिए और विकेट लेने में भी कामयाब हासिल की। तो यानी गेंदबाजी के।
सनवर, बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो भारतीय टीम का यहाँ पलड़ा जरूर दिखाई दे रहा है, लेकिन क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है और टीम को मजबूती के साथ आगे बढ़ना होगा। आज प्राइम नाइन में फिलहाल अभी के लिए इतना ही। दीजिए इजाजत, ब्रेक के बाद खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। आप चलते रहिए सहारा न्यूज नेटवर्क के साथ। सहारा प्रणाम।